Hello and welcome. हम इनपुट devices पढ़ रहे हैं और हमने क्या पढ़ा पिछले लेक्चर में थोड़ा सा हम देखेंगे। देखो इनपुट devices में आप बताइए कीबोर्ड का इन्वेंटर कौन है? क्रिस्टोफर लैथम शोल्स। वो है फादर ऑफ कीबोर्ड या फादर ऑफ टाइपराइटर। उसने कौन सा कीबोर्ड इन्वेंट किया? अगर ये सवाल आया तो आपको बताना है क्वार्टी कीबोर्ड। अगर ये सवाल आया मैक्सिमम नंबर ऑफ कीज क्या होती है तो ये, स्टैंडर्ड नंबर ऑफ कीज क्या होती है तो ये। कीबोर्ड और कंप्यूटर के दरमियान कौन सा डिवाइस होता है तो कीबोर्ड कंट्रोलर। कंप्यूटर के रैम में कीबोर्ड स्ट्रोक्स का जो स्टोर होता है डाटा, उनके कोड्स स्टोर होते हैं, वो कंप्यूटर के रैम में जो स्टोर होते हैं उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं कीबोर्ड बफर। कीबोर्ड बफर जो होल्ड करता है कीबोर्ड के कोड्स। अगर ये सवाल आए कि आप बताइए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कौन सा कीबोर्ड बनाया, इनमें से आपको लिखना है इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड। ठीक है, अब इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड में अगर सवाल आया कितने स्क्रिप्ट्स हैं, 12 स्क्रिप्ट्स हैं। कितने कीज है, 104 या 105, दोनों के दोनों ऑप्शन नहीं होंगे या both A and B option भी होगा। ठीक है, ऐसा नहीं जो एग्जामिनर सवाल पूछता है ना वो सारी चीजें पढ़ के आता है। अब ये भी सवाल अगर आए कि हाँ ये चीज़ें क्यों हैं, A B C D E F क्यों नहीं है, तो आपको ये भी लिखना है क्योंकि प्रॉब्लम हुई थी, पहले ज़माने में था ये, फिर इसको बंद किया गया और ये चीज़ें आई। रीज़न, रीज़न इसकी वजह से बहुत फास्ट टाइपिंग हुई। ए बी सी डी सबको पता था कैसे चलता है। फास्ट टाइपिंग को रोकने के लिए, क्योंकि फास्ट टाइपिंग से क्या होता था, कीज जैम होते थे। ये कीज जो जैम होते हैं उसको रोकने के लिए और थोड़ा सा स्लो टाइपिंग कराने के लिए ए बी सी डी को हटा के बाकी चीजें आई। अब, अब, अब इनमें से फास्टेस्ट कौन है? डवरॉक है। किसने, किसने इन्वेंट किया? अगस्त डवराक ने। फ्रांस में ज्यादा क्या चलता है या फ्रांस ने क्या इन्वेंट किया? आजाटी। अच्छा, हर जगह हर कंट्री में लगभग आपको दिखेगा ये मोस्ट कॉमन। इंडिया में भी क्वार्टी ही चलता है। ठीक है, यहां तक तो हमने पढ़ा। इसके बाद भी, अ, अजान हुई, एक सेकंड, एक सेकंड, अजान हुई। ओके, अब अगर सवाल आए कि अल्फा न्यूमेरिक कीज क्या होती हैं, आपको लिखना है अल्फाबेट भी होते हैं, नंबर भी होते हैं। कितने अल्फाबेटिकल कीज है? 26। कितने न्यूमेरिक कीज है? 10। अगर सवाल आए ये जो सिंबल्स हैं वो कौन सी कीज पे ऊपर होता है, वो होता है नंबर कीज के ऊपर। अगर सवाल आए पंक्चुएशन कीज, कीज जो है वो कहाँ पे होती है, वो होती है ये जो अल्फाबेटिकल है ना उसका राइट साइड में, या अल्फा न्यूमेरिक कीज के राइट साइड में, या अल्फाबेटिकल कीज के राइट साइड में। अगर ये सवाल आए इनमें से प्रोग्रामेबल कीज किनको बोलते हैं, आपको लिखना है फंक्शन कीज। कितने हैं वो? 12 हैं वो। अगर सवाल आए कि नेविगेशन कर्सर का कौन सी कीज दिखाती हैं, आपको बताना है नेविगेशन की।
उसका दूसरा नाम क्या है? कर्सर कंट्रोल की। उसके अंदर और एक की भी आ, कीज भी आते हैं, एरो कीज भी, या उनका नाम भी आप कह सकते हो, बुक्स लिखती हैं कुछ, इनका नाम एरो कीज भी है। क्यों? क्योंकि इन्हीं के अंदर एरो कीज आते हैं। अच्छा, सवाल अगर आए, अच्छा इसमें आप बताइए कि ऐसी कौन सी कीज है जो साथ में मिला के इन्वर्टेड टी बनाते हैं और उनको बोलते हैं एरो कीज, ठीक है। या नेविगेशनल कीज में ऐसी कौन सी कीज है जो इन्वर्टेड टी शक्ल बनाते हैं, एरो कीज। ऐसी कौन सी की है, इनमें से कौन सी है नेविगेशनल की, आपको लिखना है, नीचे ढूंढना है, page up, page down, home and arrow keys. अगर ये सवाल आए कि बिगिनिंग ऑफ लाइन पे कौन ले जाता है, होम, एंड ऑफ लाइन या एंड ऑफ डॉक्यूमेंट पे कौन ले जाता है, एंड, पेज डाउन और पेज अप से अप डाउन पेज हो जाता है। अगर ये सवाल आए कि टोगल कीज जो है वो क्या काम करती है, आपको बताना है, वो अपना चेंज करती है स्टेट, इंटरनल फंक्शनिंग सारी चेंज हो जाती है, ऑन ऑफ, इनको बोलते हैं ऑन ऑफ कीज भी, ये भी आप लिख लेना। ऑन ऑफ कीज किनको बोलते हैं, टोगल कीज को, क्योंकि इनको ऑन करने से फंक्शनिंग एक होती है कंप्यूटर की, इनको ऑफ करने से फंक्शनिंग दूसरी होती है कंप्यूटर की। इसमें से caps lock, number lock, scroll lock, insert key, ये मैंने आपको बता दिया है। और, और यहां पे कहां है सर, कैप्स लॉक, फिर उसके बाद नंबर लॉक, फिर उसके बाद स्क्रॉल लॉक, फिर उसके बाद इंसर्ट की, यहां तक तो ठीक है सर। मॉडिफायर कीज अकेले काम नहीं करती, तभी तो उनको बोलते हैं कॉम्बिनेशनल कीज। कौन कौन सी कीज है आपको नीचे बताना है, control alt shift function keys. अच्छा, control alt shift function keys कहाँ है ये पता होना चाहिए। कंट्रोल आल्ट शिफ्ट कहाँ है भाई, हाँ, और ये है फंक्शन कीज, ये तो ठीक है सर। उसके बाद अगर आपको सवाल आए क्या कीबोर्ड में दो जगह नंबर कीज होती हैं, right hand side of the keyboard भी नंबर कीज होती हैं, दो दो जगह नंबर कीज हैं, यहां पे भी यहां पे भी। तो अगर, अगर, अगर आपको सवाल आए कि कर्सर को प्रीसेट, प्रीसेट पॉइंट पे पहुंचाना या राइटिंग में आप प्रीसेट पॉइंट पे जब कर्सर रखते हो कौन सी की की वजह से वो कर्सर वहां पे चला जाता है या टाइपिंग वहां से स्टार्ट हो जाती है, टैब की। अच्छा, कौन सी की की वजह से कैंसिल होता है प्रोग्राम एग्जीक्यूशन प्रोग्राम की, करंट प्रोग्राम एस्केप की। ओके, कौन सी की की वजह से आप स्क्रीनशॉट उठा सकते हो अपने स्क्रीन का, प्रिंट की, बड़ी की कौन सी है और वो स्पेस भी छोड़ती है, स्पेस बार। ओके बटन को क्या बताया जाता है, उसको एंटर बटन भी बचा, बताया जाता है या एंटर की भी बताया जाता है। वो कर्सर को नेक्स्ट लाइन या नई एंट्री, नया, नया, नया अगर स्टार्टिंग से लिखना है तो वो कर सकते हो आप और एंटर कर सकते हो। बैक स्पेस की आपको वापस लेती है, इरे-, इरेज करती है। डिलीट की भी इरेज करती है, लेकिन डिलीट की बाकी सारी चीज़ें भी इरेज कर सकता है, मेमोरी भी और राइटिंग भी। विंडोज़ की में आपका ओपन स्टार्ट मेन्यू हो जाता है, मेन्यू चढ़ता है ऊपर से नीचे तक, आप सिलेक्ट कर सकते हो उसमें कुछ भी। तो ये नंबरिंग तो पता है, tab escape print space bar enter backspace delete Windows, tab escape print space bar enter backspace delete Windows, tab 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 ये है, एस्केप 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 ये है, प्रिंट बोला था, फिर प्रिंट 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 कहाँ है, सॉरी सॉरी प्रिंट स्क्रीन ना, प्रिंट स्क्रीन यहाँ पे होगा, प्रिंट स्क्रीन यहीं पे होगा। उसके बाद स्पेस बार, ये लॉन्गेस्ट की है आपकी, देखो कितनी बड़ी है। उसके बाद एंटर है, ये है एंटर। उसके बाद बैक स्पेस है, ये है बैक स्पेस, ये है बैक स्पेस, ठीक है। उसके बाद बोला था मैंने डिलीट, हाँ डिलीट ये है। उसके बाद विंडोज़, और विंडोज़ ये है आपका, ठीक है। ये आपको इस शक्ल में अच्छी तरह पता चलेगा, आसानी से पता चलेगा, तभी तो दो दो रखे मैंने ऊपर, आप देख सकते हो ये कीज। अब पॉइंटिंग DEVICES ये भी हमने पढ़ा, इसमें कैसे सवाल आएंगे sir, which among the following are pointing DEVICES, बहुत आस-, आसान सवाल। अच्छा, माउस को किसने इन्वेंट किया, ये है आपके सामने बंदा। माउस क्या करता है, पॉइंटर या कर्सर की पोजीशन डिसाइड करता है और चेंज करता है माउस की वजह से। ड्रैगिंग हो सकता है, सिलेक्ट हो सकता है, और नीचे और भी फंक्शंस है। तीन तरह के माउस है सर, वायर के बगैर माउस वो रेडियो वेव्स पे काम करता है। सवाल आएगा वायरलेस माउस कौन से वेव्स पे काम करता है, रेडियो वेव्स। वायरलेस माउस का दूसरा नाम क्या है, कॉर्डलेस माउस। ऑप्टिकल माउस के नीचे क्या लगा होता है या किस चीज़ पे उसमें लेड सेंसर लगा हुआ होता है, यहां पे आपको दिखेगा लेड सेंसर लगा हुआ है। मैकेनिकल माउस के नीचे क्या होता है, रबड़ बॉल, इसके नीचे रबड़ बॉल होती है, इसके नीचे अ, लेड सेंसर होता है, लाइट इमिटिंग डायोड सेंसर। अच्छा, कौन से माउस को बाल माउस भी बोला जाता है, बाल माउस ये है, ये बाल एक्चुअली रबड़ की होती है, ठीक है। माउस ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पे काम करता है कि कैरेक्टर यूजर इंटरफेस पे, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पे काम करता है, तो वो कैरेक्टर यूजर इंटरफेस पे काम नहीं करता। हमें आगे पढ़ना है अच्छी तरह कैरेक्टर और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, टेंशन मत लीजिए, उसमें मैं डिटेल में बताऊंगा कौन सा डिवाइस क्या काम करता है। अच्छा, एक्शन ऑफ द माउस क्या है ये भी मैंने बोला। देखो देखो देखो, राइट क्लिक दबाओगे तो list, list of commands display होगा, लेफ्ट क्लिक दबाओगे तो सिलेक्ट हो जाएगा आइटम। व्हील को ऊपर नीचे करके ऊपर नीचे पेज में जल, चले जाओगे आप, ठीक है। ड्रैग एंड ड्रॉप करना है तो लेफ्ट पे दबाइए और स्क्रीन को ऊपर नीचे आप कर लो, कहीं पे भी ड्रैग ड्रॉप कर सकते हो मूवमेंट करके। लेफ्ट डबल क्लिक लगाओगे तो फाइल को ओपन कर सकते हो, ट्रिपल क्लिक लेफ्ट पे लगाओगे तो सिलेक्ट कर सकते हो एंटायर पैरा अगर आप पैराग्राफ पे हो। और, और, और इसको आप किसी जगह पे पहुंचाओगे, किसी जगह पे पहुंचाओगे, जिस जगह पे उसको पहुंचाओगे आप क्लिक विलिक करने के बगैर ही, उसको बोलते हैं पॉइंट। पॉइंट मतलब माउस को point, mouse is pointer over an item, item के ऊपर पॉइंट करना, आइटम के ऊपर सिर्फ माउस को रखना, उसको बोलते हैं पॉइंट भी। यही भी सवाल आ सकता है। विदाउट एक्शन अगर आप सिर्फ माउ-, माउस को किसी, किसी आइटम के ऊपर रखते हो तो उसको क्या बोलते हैं, पॉइंट बोलते हैं। अब आज शुरुआत करते हैं हम, शुरुआत क्या, इन, इनपुट DEVICES तो, से तो हमने शुरुआत कर ही ली, हम पढ़ रहे हैं पॉइंटिंग DEVICES और उनको हम कंटिन्यू करेंगे।
देखो भाई, ट्रैक बॉल है दूसरा पॉइंटिंग डिवाइस। पहला तो माउस था, माउस की तरह ही ये भी काम करता है, लाइक माउस है ये। इसको इन्वेंट किसने किया? टॉम क्रैंस्टन ने, रैल्फ बेंजामिन ने, एफ लॉन्गस्टाफ ने। ये तीन नाम आप याद रखोगे, क्यों? क्योंकि कुछ बुक्स ये लिखती है, कुछ बुक्स ये लिखती है, कुछ बुक्स ये लिखती है, तो हमने तीनों के तीनों लिखे। क्या भरोसा JKSSB पे, जो नाम आए टिक कर लेना, तीनों के तीनों आए टिक कर लेना। एक ही क्वेश्चन में दो दो नाम नहीं पूछ सकता JKSSB, उस पर मैं आऊंगा आपको केस करने, फिर जब वो ऐसे सवाल पूछेगा कर नहीं सकता वो, या तो उसने अच्छी तरह सारी किताबें नहीं पढ़ी होगी JKSSB वालों ने। उसके बाद ये ट्रैक बॉल जो है माउस की तरह ही है, ठीक है। दूसरा आपको याद रखना है, ये भी कंट्रोल करता है कर्सर या पॉइंटर जो मॉनिटर के ऊपर होता है ना, उसकी मूवमेंट ये भी कंट्रोल करता है। मगर खास बात यह है, ये बॉल 360 डिग्री में उधर इधर, पहले पहले ये नहीं जाती थी 360 डिग्रीज में, लेकिन अब जो आ रहे हैं ट्रैक बॉल उनमें ये 360 डिग्री उद-, यहाँ भी जा सकती है, यहाँ भी movement, east movement, west movement, north movement, south movement, south east, south west, north east, north west, आपकी मर्जी। 360 डिग्रीज में ये घूम रही है, ठीक है, हर एक डायरेक्शन में ये घूम रही है। अब डिवाइस को आप, अच्छा फर्क क्या है सर, मैं क्यों लाऊं ट्रैक बॉल, मेरे पास तो घर में माउस है। फर्क खासकर ये है कि इस डिवाइस को आपको मूवमेंट नहीं करनी पड़ती। आपको पता है मूवमेंट को, माउस को उठाना पड़ता है, थोड़ा सा बैलेंस में लाना पड़ता है, माउस को उठा के थोड़ा वापस लाना पड़ता है। तो इसको आप एक ही जगह रखो, आप इस बाल से सारी चीज़ें कर सकते हो, उठाने की ज़रूरत नहीं, चेंज नहीं कर, करने की ज़रूरत, इसकी लोकेशन एक जगह ही रख लो, बात खत्म। डिवाइस मूवमेंट नॉट रिक्वायर्ड, जैसे कि माउस में रिक्वायर्ड होती है कभी-कभी, ये एक ही जगह लग सकता है, तो लैपटॉप्स के साथ ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है। वैसे माउस भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा इस्तेमाल ये लैपटॉप्स के साथ आसानी से हो सकता है। लैपटॉप के साइड में इसको आप रख सकते हो, ऊपर भी रख सकते हो, क्योंकि इसकी मूवमेंट ही नहीं करनी। अच्छा, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन में ये काम आता है, कंप्यूटर एडेड मशीनिंग, मशीनिंग में ये काम आता है, राडार में ये काम आता है, radio detection and ranging, sonar में ये काम आता है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, इन सब में ये ट्रैक बॉल काम आता है। अच्छा, अब, अब लैपटॉप तो सबको पता है लैपटॉप क्या होता है। कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन की वजह से डिज़ाइन करते हैं भाई, किसी भी चीज़ की डिज़ाइन करते हैं कंप्यूटर की वजह से। कैम, कंप्यूटर एडेड मशीनिंग, मशीनिंग नाम से पता चलेगा आपको, नाम से इसको बोलते हैं कंप्यूटर एडेड मशीनिंग भी, कंप्यूटर एडेड मॉडलिंग भी, कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग भी। याद रखना तीनों नाम मैं साथ साथ बोलूंगा। मशीनिंग के बदले कभी आप सुनोगे मॉडलिंग, कभी आप सुनोगे मैन्युफैक्चरिंग। चलो कंप्यूटर एडेड मॉडलिंग हो, मैन्युफैक्चरिंग हो, मशीनिंग हो, कोई बात नहीं, लेकिन करता क्या है सर?
करता है ये? ये ऐसा मतलब ये क्या करता है, ये use of software to control machine tools. मकसद की बात यह है कि इसकी वजह से आप मशीन टूल्स को कंट्रोल करोगे। फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है कोई सामान, अपने हाथ के बगैर आप इसकी वजह से मशीन टूल्स को कंट्रोल कर सकते हो ताकि गुड्स एंड सर्विसेज मैन्युफैक्चर हो जाए, हाथ से कोई काम ना करे, खुद ही मशीन सारे मशीन्स को कंट्रोल करे। ये कैम की वजह से आप मशीन्स को कंट्रोल कर सकते हो बैठ के, कंप्यूटर पे बैठ के, ना कि मशीन को धक्का देके। उसके बाद है radio, radio detection and ranging. ये वैसे आपको पता ही होगा, ये रेडियो वेव्स यूज करता है। ये क्या बोलता है, ये क्या देखता है, ये रेंज देखता है, एंगल देखता है, वेलोसिटी देखता है ऑब्जेक्ट्स की। ये नॉर्मली एयर, एयर में ऑब्जेक्ट्स जैसे कि एयरक्राफ्ट, स्पेस क्राफ्ट्स, मिसाइल्स, हवा की, हवा में जो चीज़ें हैं उनमें ये नॉर्मली इस्तेमाल होता है। सोनार जो समंदर में चीज़ें हैं उनमें नॉर्मली इस्तेमाल होता है, नॉर्मली मैं बोल रहा हूँ। रडार जो हवा में चीज़ें हैं, क्या देखता है रडार? रडार की वजह से क्या होता है, ये रेडियो वेव्स यूज करता है। इसमें क्या होता है, range, angle, velocity of objects देखना। सोनार जो है, सोनार अगर समझ नहीं आता कोई बात नहीं, थोड़ा सा इंजीनियरिंग में हम चले जा रहे हैं। सोनार जो है, सोनार का मतलब होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ये साउंड वेव्स यूज करता है नेविगेट करने के लिए, अंडर वाटर, अंडर वाटर देखने के लिए, नेविगेट करने के लिए, बाकी चीज़ें ये सोनार है। मत जाओ उतना डीप, इतना याद रखो, साउंड वेव्स यूज करना, रेडियो वेव्स यूज करना, मशीन्स को चलाना, डिजाइन बनाना, लैपटॉप्स तो आपको पता है, आपके पास है, मुझे पता है, इन सब में इस्तेमाल होता है ये ट्रैक बॉल। किसने इन्वेंट किया याद रखना। जॉयस्टिक को बोलते हैं कंट्रोल कॉलम भी। जॉयस्टिक इसलिए क्योंकि जॉयस्टिक से याद रखना मेहरबानी करके, क्योंकि ये वीडियो गेम्स में इस्तेमाल होता है, इसीलिए जॉय। जॉयस्टिक को बोलते हैं कंट्रोल कॉलम भी। ये किसने इन्वेंट किया? रैल्फ बेर ने और मिरिक ने। मिरिक और रैल्फ बेर दोनों याद रखना, रैल्फ बेर भी और मिरिक भी दोनों याद रखना। जॉयस्टिक को इन्वेंट करने वाले हैं ये। और, और, और ये करता क्या है वीडियो गेम्स के अलावा? एयरक्राफ्ट कंट्रोल करता है, और ये माउस की तरह भी ये कंट्रोल करता है कर्सर मूवमेंट्स। याद रखना ये जॉयस्टिक भी, जॉयस्टिक भी माउस की तरह और ट्रैक बॉल की तरह ही है एक मामले में। क्या जो कर्सर होता है ना, जो पॉइंटर होता है ना स्क्रीन पे, डेस्कटॉप पे, उसको ये भी कंट्रोल करता है। मगर इसका खास काम पता है क्या है? एक तो ये वीडियो गेम्स में इस्तेमाल होता है, और एयरक्राफ्ट कंट्रोल। एयरक्राफ्ट कंट्रोल पता है, जब जहाज के सामने जो होते हैं ना, जहां पे पायलट बैठता है, आपने मूवीज में देखा होगा, जहां पे पायलट बैठता है वहां पे ये भी होता है, उसके साइड में हैंडल जैसी कुछ, वो करता रहता है ऊपर नीचे इसको। तो ये जॉयस्टिक एयरक्राफ्ट कंट्रोल में इस्तेमाल होती है। यहां ये पॉइंट नहीं भूलना आप, एयरक्राफ्ट कंट्रोल में इस्तेमाल होती है, और ये पॉइंट भी भूलना नहीं आप, वीडियो गेम्स में कंट्रोल मतलब वीडियो गेम्स में इस्तेमाल होता है। ये भी, ये भी, ये भी, ये भी 360 डिग्रीज में मूवमेंट करते, ऊपर घुमाओ, इधर घुमाओ, आप हैंडल को ऐसे ऐसे भी घुमा सकते हो, ऑल डायरेक्शंस में हैंडल घूम रही है, तो 360 डिग्रीज इसी का मतलब है, सर्कल में हैंडल घूम रही है 360 डिग्रीज।